Hello friends, welcome to Jani talks. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे hpssc का प्रीवियस ईयर का पेपर, जो कि हम डिस्कस करते आ रहे हैं HP secretariat clerk exam से संबंधित। ये जो हमारी क्लास है वो थर्टी नाइन्थ क्लास है। अगर इससे पहले की थर्टी एट क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और अगर दोस्तों आप इस वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, agriculture university Palampur is named after which personality. कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर का नामकरण किस व्यक्तित्व के नाम पर किया गया? तो यह किया गया दोस्तों चौधरी श्रवण कुमार के नाम पर। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, चौधरी श्रवण कुमार। बात करें कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर की दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1978 में इसकी स्थापना हुई थी। और जो कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर है दोस्तों, इसकी दो अन्य शाखाएं दोस्तों, एक धौला कुआं में और एक कुल्लू के बजौरा में कार्य कर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Roerich art gallery is located at which place of HP. Roerich art gallery HP के किस स्थान पर स्थित है? तो जो रोरिक आर्ट गैलरी है यह कहाँ है? यह है कुल्लू के नगर में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कुल्लू के नगर में। और नेक्स्ट है दोस्तों जो अंद्रेटा है, यहाँ पर शोभा सिंह आर्ट गैलरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jarad Phukki marriage is prevalent among the tribal people of which district of HP. Jarad Phukki शादी एचपी के किस जिले के जनजातियों में प्रचलित है? तो ये जो शादी है दोस्तों ये कांगड़ा और चंबा दोनों के क्षेत्रों में प्रचलित है। ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ए और बी दोनों। तो जराड फुक्की, बराड़ फुक्की और जो झिंड फुक्की शादियां हैं ये प्रचलित हैं और ज़्यादातर दोस्तों ये जो गद्दी जनजाति है उसमें प्रचलित है। और बात करें किन्नौर की दोस्तों, तो किन्नौर में जानेटांग और जानेकांग नाम की जो शादियां हैं वो प्रचलित हैं। नेक्स्ट है, which viceroy named his daughter after the Naldehra. किस वाइसराय ने नालदेहरा के नाम पर अपनी पुत्री का नाम रखा? तो ये नाम रखा था दोस्तों लॉर्ड कर्जन ने। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which which sage has been associated with Rewalsar in district Mandi. तो कौन से संत एचपी के मंडी जिले के रिवालसर से संबंध हैं? दोस्तों रिवालसर जो है एक पवित्र स्थान है तीन धर्मों के लिए, हिंदू, बौद्ध और सिख के लिए। तो रिवालसर में दोस्तों आप सभी को पता है एक प्रसिद्ध झील है जहाँ पर तैरते टापुओं की एक प्रसिद्ध झील है। और यहाँ पर जो इस ऑप्शन में लोमेश जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये जो झील है प्रसिद्ध है गुरु गोविंद सिंह, लोमेश ऋषि और दोस्तों जो बौद्ध के गुरु थे पद्म संभव, उनके लिए प्रसिद्ध है। और रिवालसर में चेंचू नामक का मेला भी लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mindal Devi temple is situated at which place in HP.
तो मिंदल देवी मंदिर एचपी के किस जिले में स्थित है? तो मिंदल देवी का मंदिर कहाँ है दोस्तों? तो ये जो पांगी घाटी है वहाँ पर देवी कोठी, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी देवी कोठी। और उदयपुर में दोस्तों, उदयपुर लाहौल स्पीति में मृकुला देवी का मंदिर है। नेक्स्ट है, Dal fair is celebrated at which place in HP. तो डल मेला कहाँ लगता है? तो ये दोस्तों धर्मशाला के मैकलो में, मैकलो के ऊपर वहाँ पर जो डल लेक है वहाँ पर ही डल फेयर मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है डल लेक कहाँ है? तो ये है धर्मशाला में। नेक्स्ट है, the Rasa dance is prevalent in which district of HP. तो रासा नृत्य किस जिले में प्रचलित है? तो रासा नृत्य जो है ये बनाया जाता है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिरमौर इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, H R T C came into existence in which year. तो एच आर टी सी किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो ये आया 1974 में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और एच पी स्टेट जो फॉरेस्ट कॉरपोरेशन का डिपार्टमेंट है दोस्तों वो भी 1974 में ही अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट है, Simbalbara national park is situated in which district of HP. तो सिंबलवाड़ा राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? तो ये है दोस्तों सिरमौर में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिरमौर में, जिसे कर्नल शेरगंज राष्ट्रीय पार्क के नाम से भी जाना जाता है। और दोस्तों हिमाचल में कुल पांच नेशनल पार्क हैं, तो एक हो गया सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में और तीन हैं कुल्लू में। कौन कौन से? एक है ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क, एक खीरगंगा नेशनल पार्क और इंद्रकिला नेशनल पार्क, और एक है लाहौल स्पीति में पिन वैली नेशनल पार्क। कुल हो गए पांच। नेक्स्ट है, who was the first chairman of HP administrative tribunal. HP administrative tribunal के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जस्टिस एच एस ठाकुर यानी कि हीरा सिंह ठाकुर। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जस्टिस एच एस ठाकुर। और जो जस्टिस टी बी आर टटाचारी थे दोस्तों, ये हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे। और जो जस्टिस एम एच बेग हैं, ये हिमाचल प्रदेश के जो हाईकोर्ट है उसके मुख्य न्यायाधीश थे प्रथम। और जो जस्टिस जे एन बनर्जी हैं ये थे प्रथम न्यायिक आयुक्त। नेक्स्ट है, founder of Kunihar dominion was. Kunihar राजशाही के संस्थापक कौन थे? तो ये थे अभोज देव। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, अभोज देव थे दोस्तों कुनिहार राजशाही के संस्थापक थे। और जो अजय देव हैं दोस्तों, ये बागल जो रियासत है उसकी, उसके संस्थापक थे। और बसंतपाल जो थे ये जो बघाट रियासत है उसके संस्थापक थे। और जो वीरचंद है दोस्तों, इन्होंने जो कहलूर रियासत की स्थापना करी थी। और एक अन्य रियासत के संस्थापक का नाम भी वीरचंद है, उसका नाम है महलोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mandi state was an offshoot of which princely state. Mandi शहर सॉरी मंडी राज्य किस राजसी राज्य की ही शाखा थी? तो दोस्तों मंडी रियासत जो थी वो सुकेत रियासत से अलग होकर बनी थी, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा सुकेत। इसकी स्थापना करी थी वीरसेन ने। और जो मंडी रियासत है इसकी स्थापना करी थी दोस्तों बाहुसेन के द्वारा करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which valley is also known as Baspa valley. तो किस घाटी को बसपा घाटी के नाम से जाना जाता है? तो बसपा घाटी के नाम से जाना जाता है सांगला को। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सांगला वैली। बाकी बल है, चुहार और जो दोस्तों चौंतरा वैली हैं, ये तीनों जो पड़ती हैं ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में पड़ती हैं।
नेक्स्ट है Indrahar pass connects Kangra which Kangra district with which place of HP. तो इंद्रहार पास जो है वो कांगड़ा को किस स्थान से जोड़ता है? तो ये जोड़ता है भरमौर से। ऑप्शन सी से हो जाएगा भरमौर। एक जालसू दर्रा जो है वो भी कांगड़ा को भरमौर से कनेक्ट करता है। एक इंद्रहार हो गया, एक निकोड़ा दर्रा हो गया। तो ये जो दर्रे हैं दोस्तों ये कांगड़ा को भरमौर से कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट करंट अफेयर के क्वेश्चन है दो हज़ार उन्नीस के, दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस के हैं दोस्तों, उतने इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपको मैं बता देता हूँ। किस देश ने कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर के बाद मेडिकल ऑक्सीजन की मांग को पूरा करने के लिए project O two for India की शुरुआत करी थी? तो ये करी थी भारत ने। नेक्स्ट है नफ्ताली बेनेट जो हाल ही में चर्चा में थे, ये दोस्तों इजराइल के प्रधानमंत्री थे, प्रधानमंत्री हैं जो इजराइल के नफ्ताली बेनेट हैं, नए प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट है अब्दुल्ला शाहिद जो यूएन महासभा के छिहत्तरवें सत्र के नामित अध्यक्ष हैं, किस देश के हैं? तो ये थे दोस्तों मालदीव। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मालदीव। नेक्स्ट है रीजनिंग से क्वेश्चन, तो B E is related to G J in the same ways as P S is related to. तो दोस्तों इसमें जो कोडिंग हुई है, जैसे बी के बाद अगला जो पांचवा अक्षर आता है वो जी आता है और ई के बाद जो पांचवा लेटर है वो आता है जे। तो इसी तरह दोस्तों पी के बाद जो पांचवा लेटर आएगा वो कौन सा आएगा, जैसे P Q R S T और यू। तो you starting यहाँ से हो रही है और बाकी एस के बाद पांचवा तो टी यू बी डब्ल्यू और एक्स। तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, you x इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है If ice is called water, water is called rain, rain is called wind, wind is called air and air is called sky, then you will find amphibian on land and. तो आप सभी को पता होना चाहिए पहले दोस्तों जो एम्फीबियन होते हैं यानी कि उभयचर होते हैं वो जल और थल दोनों पर रह सकते हैं। तो यहाँ पर पूछा है अगर आप उभयचरों को ज़मीन पर पाएँ, ज़मीन और कहाँ पर पाएंगे, तो ज़मीन और यहाँ पर पूछा गया है वाटर is called rain. तो रेन यानी कि क्या कहा गया है, पानी को वर्षा कहा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, वर्षा इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि जमीन इन्होंने दिया हुआ है तो वर्षा इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Raju goes for a walk on every Monday, Wednesday and Saturday and Santosh goes for a walk at the time on every Monday, Thursday, Friday and Saturday. How many times will they meet during the month of September if the month begins on Tuesday. तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है इसका जो सही आंसर हो जाएगा, राजू हर सोमवार, बुधवार, शनिवार को टहलने के लिए जाता है और संतोष उसी समय हर सोमवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को टहलने जाता है। यदि सितंबर का महीना मंगलवार से शुरू होता है तो इस माह के दौरान वे कितनी बार मिलेंगे? तो दोस्तों मिनिमम तो वे आठ बार तो मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो सेम डेज दिए हुए हैं, कौन कौन से सेम डेज हैं इनमें, तो एक सोमवार है और एक है शनिवार, बाकी दो बार जो हैं वो डिफरेंट हैं। तो आप सभी को पता है जो फोर, फोर वीक्स का वन मंथ होता है, तो आठ दिन तो यही हो गए। तो यहाँ पर वो कितनी बार मिलेंगे? तो दोस्तों वे मिलेंगे नौ बार। ऑप्शन इसका, ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है In a row of 40 student facing north, Kailash is six to the left of Soman. If Soman is thirtieth from the left end of the row, how far is Kailash from the right end of the row? तो दोस्तों यहाँ पर पूछा है 40 छात्रों की एक श्रृंखला है जिसमें कैलाश जो है वो सोमन के बाएं से छठा है। तो दोस्तों यहाँ पर मानो ये सोमन है तो कैलाश जो है वो इसके इस तरफ कौन सा रैंक है, उसका छठा रैंक है। और आगे पूछा है यदि सोमन श्रृंखला के बाएं छोर से तीसवा है, तो दोस्तों जो सोनम का यानी कि जो बाएं छोर से अगर इस तरफ से श्रृंखला जो शुरू हो रही है तो इसका जो रैंक है वो कौन सा है दोस्तों, ये तीसवा रैंक है, तीसवा रैंक है सोमन का। तो यहाँ पर पूछा है तो क्लास श्रृंखला के दाहिने छोर से कितनी दूरी पर है। तो दोस्तों टोटल कितने हैं, 40 हैं, और इसका रैंक अगर 30 हुआ तो 10 इससे अन्य और होंगे, इस तरफ 10 और होंगे, तो 10 और 6 16 और 1 इसका स्थान काउंट होगा 17, तो इसका जो रैंक होगा वो होगा 17वां। ऑप्शन सी सही हो जाएगा 17। नेक्स्ट क्वेश्चन है which destroys worn out RBC in human body. मानव शरीर में बेकार आरबीसी को कौन नष्ट करता है? तो ये नष्ट करता है स्प्लीन यानी कि तिल्ली। ऑप्शन डी सही हो जाएगा स्प्लीन। नेक्स्ट है पेनिसिलिन इज प्रोड्यूस्ड फ्रॉम। तो पेनिसिलिन बनाया जाता है तो किससे बनाया जाता है दोस्तों, ये बनाया जाता है मोल्ट पेनिसिलियम से। ऑप्शन सी से हो जाएगा इसका आंसर। और दोस्तों पेनिसिलिन की आविष्कार किसने किया था, तो ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था। इसे दोस्तों जो फंजाई हैं उससे बनाया जाता है, जो फर्मेंटेशन प्रक्रिया है उसके द्वारा पेनिसिलिन को निकाला जाता है। नेक्स्ट है mica is used in an electric iron because it is a. तो जो आयरन इलेक्ट्रिक आयरन होता है उसमें माइका का उपयोग होता है। तो दोस्तों क्योंकि जो माइका है वो विद्युत का क्या है, तो ये है कुचालक, bad conductor of electricity. Option B सही हो जाएगा। नेक्स्ट है aspirin is the common name of. Aspirin इसका साधारण नाम है, तो किसका साधारण नाम है, यह है acetyl salicylic acid. Option C सही हो जाएगा। एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड का नाम है एस्पिरिन। एस्पिरिन जो है दोस्तों ये औषधि के रूप में कार्य करता है, दर्द निवारक के रूप में एक कार्य करता है। नेक्स्ट है Rigveda Samhita denotes one fourth of its hymn to. तो ऋग्वेद संहिता के दोस्तों चौथाई स्रोत समर्पित जो हैं किसके लिए हैं, तो इंद्र के लिए समर्पित हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा इंद्रा। नेक्स्ट है before ascending the Maurya throne Ashoka served as a viceroy of. तो मौर्य साम्राज्य के उत्थान के पूर्व अशोक ने वाइसराय के रूप में कहाँ सेवा दी थी? तो दो, दोस्तों जो अशोक था, जो महान सम्राट अशोक थे, ये जो राज्य सिंहासन ग्रहण करने से पहले तक्षशिला और जो उज्जैनी है दोस्तों वहाँ के राज्यपाल उन्होंने गवर्नर के रूप में कार्य करा था। तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा तक्षशिला। नेक्स्ट है Banda Singh Bahadur was executed by the order of which emperor. Banda Singh Bahadur को किस सुल्तान के आदेश से फांसी दी गई थी? तो जो बंदा सिंह बहादुर था दोस्तों इसने सिखों का नेतृत्व किया था जब गुरु गोविंद सिंह की जो मृत्यु थी वो हो गई थी। तो दोस्तों फर्रुखसियर ने इन्हें फांसी दी थी, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फर्रुखसियर जो मुगल सम्राट था इसके इनके इसके आदेश से बंदा सिंह बहादुर को फांसी दी गई थी।
और जो नेक्स्ट है दोस्तों, ये जो जहांदार शाह मुगल शासक था, इसे लंपट मूर्ख के नाम से जाना जाता था और बहादुर शाह जो प्रथम है इसे शाह बेखबर के नाम से जाना जाता था। और जो फर्रुखसियर है इसे घृणित कायर के नाम से जाना जाता है। इनके उपनाम थे। Battle of Khanwa was fought between, तो आपको बताना है खानवा का युद्ध किनके मध्य लड़ा गया। तो खानवा युद्ध कब लड़ा गया था दोस्तों? पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में लड़ा गया था। तो ये लड़ा गया था बाबर और राणा सांगा के बीच। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बाबर और राणा सांगा। और बाबर और हेमू के बीच दोस्तों, इनके बीच तो कोई बैटल नहीं हुई थी, अकबर और राणा प्रताप के बीच हुई है दोस्तों। कब हुई है? पंद्रह सौ छिहत्तर में जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ युद्ध हुआ था। हेमू के साथ दोस्तों बैटल हुई है अकबर की पंद्रह सौ छप्पन का जो पानीपत हुआ द्वितीय युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है which was written by Raja Rammohan Roy. Raja Rammohan Roy के निम्न के द्वारा निम्न में से क्या लिखा गया था? तो इनमें से जो राजा राममोहन रॉय के द्वारा लिखा गया था दोस्तों वो था तुहफतुल मुहाइदीन। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ये जो थी दोस्तों एकेश्वरवाद के ऊपर लिखी गई थी पुस्तक थी। कब लिखी गई थी दोस्तों? तो ये लिखी गई थी अठारह सौ तीन में लिखी गई थी राजा राममोहन रॉय के द्वारा। तो राजा राममोहन रॉय थे दोस्तों, इनका जन्म बंगाल के राधानगर में हुआ था सत्रह सौ बहत्तर के करीब, और वो एक प्रसिद्ध सामाजिक एवं धार्मिक समाज सुधारक थे। उनका जन्म दोस्तों एक ब्राह्मण रूढ़िवादी परिवार में हुआ था बंगाल में, और उनकी जो शिक्षा हुई थी दोस्तों वो अरबी और फारसी में प्रथम पढ़ना में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first governor general of India was. Bharat के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? कौन बने थे दोस्तों? अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के तहत वो बने थे Lord William Bentinck. Option D सही हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। और जो लॉर्ड कैनिंग थे ये अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वाइसराय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which part of the Indian constitution deals with the directive principle of state policy. भारतीय संविधान का कौन सा हिस्सा राज्य की नीति के निदेशक तत्वों से संबंध है? तो दोस्तों जो कब क्या पूछा है यहाँ पर, the directive principle of state policy, तो कौन से भाग में आती हैं? ये आती हैं भाग फोर, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और भाग फोर जो ए है उसमें क्या आते हैं दोस्तों? उसमें आते हैं मौलिक कर्तव्य, जो जिनका जो वर्णन है वो आर्टिकल इक्यावन ए में वर्णन है। और आर्टिकल जो इक्यावन है ओनली उसमें अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा से संबंधित उसका वर्णन है। नेक्स्ट है, a person who is not a member of parliament can be appointed as a minister by the president for a maximum period of. एक व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है उसे राष्ट्रपति अधिकतम इतने समय के लिए मंत्री नियुक्त कर सकता है। तो मैक्सिमम कर सकता है दोस्तों सिक्स मंथ, सिक्स मंथ के अंदर अंदर दोस्तों उसे संसद बढ़ना पड़ता है, यानी कि चुनाव जो है वो जीतना पड़ता है। अगर नहीं जीतता है तो उसका जो मंत्री पद है वो रद्द कर दिया जाता है। नेक्स्ट है, ए जज of the supreme court can be removed from office only on grounds of. तो आपको बताना है सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश को सिर्फ इन्हीं आधारों पर अपने पद से हटाया जा सकता है। तो इन्हें हटाया जा सकता है दोस्तों प्रोबेरी मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, दुर्व्यवहार अथवा असमर्थता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, when did India become a member of the IMF? तो भारत कब बना था आईएमएफ का सदस्य? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का भारत सदस्य कब बना? तो ये बना दोस्तों 1945 में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो भारत जो है दोस्तों वो आईएमएफ का फाउंडर सदस्य है। नेक्स्ट है, the term use to describe a situation of decrease in the general price of goods and service is. तो वस्तुओं और सेवाओं की सामान्य कीमत में कमी की अवस्था को वर्णित करने के लिए प्रयुक्त शब्द है दोस्तों डिफ्लेशन। अपस्फीति इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, the Saturn rings were discovered by. तो शनि के वलयों की खोज किसके द्वारा करी गई थी? तो ये करी गई थी गैलीलियो के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और बात करें दोस्तों शनि की, तो दोस्तों शनि जो है इसका जो घनत्व है वो इतना कम है दोस्तों, पानी से भी कम है। अगर इसको पानी में रख देंगे तो ये भी तैरने लगेगा। और बात करें कोपरनिकस की दोस्तों, इसने हेलियोसेंट्रिक थ्योरी दी थी। इसके अनुसार जो तो दोस्तों जो सूर्य है वो स्थिर है, यानी कि वो नहीं घूमता है, और जो ग्रह हैं इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। और जो न्यूटन है दोस्तों इसने लॉ ऑफ मोशन दिया था, लॉ ऑफ मोशन दिए थे, यानी कि जो गति के नियम थे वो न्यूटन के द्वारा दिए गए थे। नेक्स्ट है, the international date line does not cut Fiji island to keep the same day as in. तो अंतर्राष्ट्रीय डेट लाइन फिजी द्वीप समूहों को नहीं काटती है, जिससे यहाँ डैश डैश के समान दिन होता है। तो यहाँ न्यूजीलैंड के समान दिन होता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, न्यूजीलैंड। दोस्तों 180 डिग्री जो पूर्वी देशांतर है उसे अंतर्राष्ट्रीय डेट लाइन कहा जाता है। नेक्स्ट है, which atmospheric layer lies closely above the troposphere. तो कौन सी वायुमंडल की परत है जो क्षोभ मंडल के निकटतम ऊपरी होती है? तो मुख्यतः दोस्तों पांच लेयर हैं। तो सबसे पहले आती है ट्रोपोस्फेयर, उसके बाद आती है तो इसका आंसर जो होगा वो होगा स्ट्रेटोस्फेयर, उसके बाद आती है दोस्तों मीजोस्फेयर, उसके बाद आती है आयनोस्फेयर, उसके बाद आती है एक्सोस्फेयर। नेक्स्ट है, Amman is the capital of which country. तो अमान किस देश की राजधानी है? तो ये है दोस्तों जॉर्डन की। ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा, अमान जो है वो जॉर्डन की राजधानी है। बाकी ईरान जो है इसकी राजधानी है तेहरान, और इराक की जो है दोस्तों वो है बगदाद। इजिप्ट की क्या है दोस्तों, तो ये आप कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट है, which wild life sanctuary is situated in Assam. तो आपको बताना है इनमें से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य असम में स्थित है। तो मानस अभ्यारण्य जो है दोस्तों ये हाथियों के लिए प्रसिद्ध है और कहाँ है? असम में। बाकी दुधवा जो है, दुधवा टाइगर रिजर्व जो है या फिर नेशनल पार्क ये है उत्तर प्रदेश में। बांदीपुर जो है दोस्तों ये है कर्नाटक में। और दोस्तों बाकी की जो बात करें जो पेरियार है ये कहाँ है? ये है केरल में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो, सॉरी मानस इसका सही हो जाएगा। और पेरियार जो है दोस्तों ये कहाँ है? ये है केरल में। नेक्स्ट जो है दोस्तों आपसे पूछा गया है आपसे पूछा गया है दोस्तों इसमें आपको सिनोनिम बताना है सोलिसिट का। सोलिसिट का अर्थ क्या होता है दोस्तों? सोलिसिट का अर्थ होता है विनती या फिर प्रार्थना करना, तो बिसीच इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है आपको। A name adopted by an author in his writing is, तो इसे कहा जाता है स्यूडोनिम। ऑप्शन डी सही हो जाएगा स्यूडोनिम। नेक्स्ट है there being no evidence against him he was acquitted, तो इसके साथ ऑफ द चार्ज, ऑफ का यूज किया जाएगा एक्विटेड के साथ, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है meaning of the idiom to cool one's heels is, तो दोस्तों टू कूल वंस हील्स इसके लिए जो सही मीनिंग होगा इस इडियम का वो होगा to be kept waiting for some time, option D सही हो जाएगा। नेक्स्ट है तपोवन का संधि विच्छेद बताना है, तो तपोवन का संधि विच्छेद जो होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी तपा प्लस वन, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है नीलकमल में आपको समास बताना है, कौन सा समास है? नीलकमल में समास है दोस्तों कर्मधारय समास, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय में आपको प्रत्यय बताना है, राष्ट्रीय शब्द बना है दोस्तों राष्ट्र से, और इसमें जो प्रत्यय है वो है ये प्रत्यय, ऑप्शन डी सही हो जाएगा ये। नेक्स्ट है कांसा का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है, तो कांसा का पर्यायवाची शब्द होगा दीप्त लोह, ऑप्शन ए सही हो जाएगा दीप्त लोह। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, God bless you all.